Cast iron के कुकवेयर जाने जाते हैं अपने नॉन टॉक्सिक मटेरियल, ड्यूरेबिलिटी और healthy cooking के लिए। पर इन्हें कैसे यूज करना चाहिए, कैसे मेंटेन करना चाहिए, seasoning क्या होती है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि इस वीडियो में आपको इन्हीं सारे सवालों के जवाब देखने को मिलेंगे। Hello Everyone, मैं हूं स्वाति और स्वागत है आप सभी का Urban Rasoi में। Cast iron के cookwares को जब भी हम खरीदते हैं तो मोस्टली वो प्री सीजन होते हैं ऑलरेडी, पर प्री सीजन होने के बाद भी हमें इन्हें पहली बार यूज करने से पहले अच्छी तरह से क्लीन कर लेना चाहिए। माइल्ड सोप और सॉफ्ट स्क्रबर की हेल्प से इसे दो तीन बार अच्छे से वॉश करने से इसके ऊपर की डस्ट अच्छी तरह से निकल जाती है और उसके बाद ही इसे सीजन करना चाहिए। पर ये seasoning आखिर होती क्या है? अगर cast iron के cookware में थोड़ा भी मॉइस्चर रह जाए तो हवा के कांटेक्ट में आते ही उसके ऊपर रस्ट लगने लगती है और इसी रस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए उसके ऊपर seasoning की जाती है। Seasoning एक प्रोसेस है जिसमें cast iron के cookware के ऊपर एक एडिबल ऑयल की लेयर लगाकर उसे गर्म किया जाता है। चार से पाँच मिनट हम इसे गर्म करते हैं या तब तक जब तक कि इसमें से धुआं ना निकलने लगे। ऐसा करने से ये जो लिक्विड ऑयल की लेयर होती है वो एक सॉलिड शेल में कन्वर्ट हो जाती है और कुकवेयर के ऊपर एक रस्ट प्रोटेक्टिव लेयर बना देती है। इसी प्रोसेस को seasoning कहा जाता है। सेम प्रोसेस को चार से पांच बार रिपीट करने से जो हमारा कुकवेयर है वो एकदम वेल सीजन्ड हो जाता है। हाँ, ओवर द टाइम कुकवेयर को यूज करने से ये seasoning की जो लेयर होती है वो धीरे-धीरे निकलती जाती है, इसलिए हमें इसे समय-समय पर सीजन भी करते रहना चाहिए। पर हमें इसे कब सीजन करना चाहिए ये कैसे पता पड़ेगा? जब आपकी कढ़ाई में खाना थोड़ा सा चिपकना लगे या फिर उसके ऊपर रस्ट आने लगे या आपको जो कढ़ाई है वो एकदम ब्लैक कलर की ना दिखे तो आपको समझ जाना चाहिए कि इसे वेल सीजन करने का टाइम आ गया है। Cast iron के cookware में बना खाना हेल्दी और टॉक्सिक फ्री तो होता ही है, साथ ही इसमें खाना बनाने से जो आयरन की लीचिंग होती है वो हमारे फूड में इनकॉर्पोरेट होके हमारी बॉडी की आयरन रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने में हेल्प करती है। जैसे कि मेरे ये सभी cast iron के cookware the Indus Valley brand के हैं। Super smooth finish, heavy duty, non toxic material से बने हुए ये द इंडस वैली ब्रांड के cast iron cookware ready to use होते हैं, मींस प्री सीजन्ड होते हैं। इनकी seasoning भी एडिबल ऑयल से की जाती है, कोई भी केमिकल कोटिंग नहीं होती है, जो इन्हें और भी नेचुरल बनाती है। अब जैसे हम नॉन स्टिक और स्टेनलेस स्टील के कुकवेयर को मेंटेन करते हैं, वैसे ही थोड़ा बहुत हमें इन्हें भी मेंटेन करना पड़ता है और वो बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है। जब भी खाना बनाते हैं आप तो खाना बनाने के बाद आप चाहे तो इसे ऐसे ही सूखे कपड़े से पोंछ के रख सकते हैं। खाना बनाने के बाद जो थोड़ा बहुत तेल बचता है पोंछने से, वो इसके ऊपर एक रस्ट प्रोटेक्टिव लेयर का काम अपने आप करेगा।
आप चाहे तो इसे वॉश करके भी रख सकते हैं, पर यह याद रखें कि इसे कभी भी एयर ड्राई नहीं होने दें। वॉश करते ही इसे अच्छी तरह से पोंछ ले। आप चाहे तो इसे गैस के ऊपर रखकर भी सुखा सकते हैं। कुछ बूंदे एडिबल ऑयल की डालें, अच्छी तरह से इसे पोंछ लें और फिर ही इसे रखें। आपको एक बात और भी ध्यान रखनी है कि बाकी बर्तनों की तरह इसे सिंक में पानी भरकर कभी भी ना रखें, नहीं तो ऐसा करने से इस पे रस्ट लगने के चांसेस और भी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो आइए अब कुछ ऐसे क्वेश्चंस और मिथ्स के बारे में बात करते हैं जो मेरे पिछले cast iron के वीडियो में बहुत से व्यूअर्स ने मुझसे पूछे थे। क्या हम इमली, नींबू, टमाटर जैसे खट्टे इंग्रेडिएंट वाली रेसिपी cast iron के कुकवेयर में बना सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल बना सकते हैं। पर जब भी आप ये खट्टे इंग्रेडिएंट वाली यानी एसिडिक चीज़ें cast iron के कुकवेयर में पकाते हैं तो वो जो एसिडिक इंग्रेडिएंट है वो आपके कुकवेयर से रिएक्ट होता है और उसकी जो seasoning की लेयर है वो निकलती जाती है। अगर आपका कुकवेयर वेल सीजन नहीं होगा तो ये रिएक्शन से आपके फूड में मेटेलिक टेस्ट आ जाएगा। इसीलिए अगर आप cast iron के कुकवेयर में इस तरह की खट्टी चीज़ें वाली रेसिपी बनाते हैं तो आपको सिर्फ दो ही बातें ध्यान में रखनी है। नंबर वन, आपका कुकवेयर एकदम वेल सीजन्ड होना चाहिए जिससे वो रिएक्शन नहीं होगा। और नंबर टू, जब भी आप खाना बना ले तो उसे तुरंत सर्विंग बोल में निकाल ले। ऐसा करने से आपकी जो प्रोटेक्टिव लेयर है यानी कि seasoning है वो भी बरकरार रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो मुझसे सबसे ज्यादा पूछा गया था वो है कि क्या cast iron के कुकवेयर में खाना काला पड़ जाता है? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपका कुकवेयर वेल सीजन्ड होगा तो वो बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। और दूसरी बात, जब भी आप खाना बनाते हैं तो बनाने के बाद उसे तुरंत सर्विंग बोल में निकाल दे तो वो कभी भी काला नहीं पड़ेगा। अगर आप बहुत देर तक उसे कुकवेयर में ही छोड़ देंगे तो हाँ, थोड़े बहुत चांसेस है कलर के चेंज होने के। और लास्ट क्वेश्चन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या अगर cast iron के कुकवेयर में जंग लग जाती है तो हमें इन्हें फिर से यूज नहीं करना चाहिए? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जब इनमें जंग लग जाए तो फिर आप स्टील स्क्रबर की हेल्प से इन्हें रगड़ रगड़ कर अच्छे से साफ कर ले, तीन चार बारी seasoning प्रोसेस को रिपीट कर ले जिससे कि वो वेल सीजन्ड हो जाए और फिर से आप इसे पहले की तरह यूज कर सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि cast iron के कुकवेयर्स को हम generation to generation pass on कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। इस वीडियो में मैंने जितने भी कुकवेयर्स आपके साथ शेयर किए हैं उन सभी का लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। ये सारे के सारे cookwares the Indus Valley brand के हैं। इनकी वेबसाइट पर जाकर आप इसी तरह के अलग-अलग कुकवेयर्स भी ले सकते हैं और साथ ही स्वाति 15 कूपन कोड लगाकर एक्स्ट्रा 15% डिस्काउंट तक ले सकते हैं। umeed karti hu कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो इसे लाइक करें। अगर आप इसे थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव समझते हैं तो अपने फ्रेंड्स और फैमिलीज के साथ शेयर करें। Urban Rasoi को सब्सक्राइब करें और साथ ही में घंटी को जरूर बजाइए ताकि मेरे हर नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मैं स्वाति मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।